हेलो करिकेट लवर्स तो मुकाबला है इंगलेंड और बांगलादेश मैच नबर 20 जो की हो रहा है आपके अबुदाब में शेख जायद स्टेडियम है वहाँ पर तो इंगलेंड अपना पिछला मुकाबला बिल्कुल डोमिनेट करते वे जीत कर आई है और जो लास्ट टाइ इंगलेंड और बांगलादेश के बीच T20 खेला ही नहीं गया है जो कि बांगलादेश के लिए एक अलका सा एडवांटिज हो सकता है क्योंकि इंगलेंड के जो बैट्समन है उनने बांगलादेश के गेंदबाजों को खेला तो है परन्तु जो बांगलादेश की T20 में और काफी अच्छे खिलाडी वहाँ आपको देखने को मिलेंगे परन्तु बंगलादेश को अपनी स्ट्रेटीजी में कुछ चेंजिस करने पड़ेंगे और पिछला मैच वो हार रहे थे अपनी फिल्डिंग और अपनी गेनबाजी को जैसे अगर बंगलादेश अपनी ये द तो भई क्या ही कहने बात करते हैं यहाँ पर कि शेक जैल स्ट्रेटेट में मैच हो रहा है तो यहाँ पर जो है वो ड्राइवी किट आपको मिलेगी और बैट पर इतनी असानी से नहीं आएगी वही यहाँ का एवरेस स्कूर है 150-160 तो यहाँ पर जो मुस्ताफिस और रहमा अगर उनका इस्तमल आप इंग्लैंड के खिलाफ करते हैं तो इंग्लैंड के बलेबास उनको एक ही ओर में 20-25 रन का एक ओवर निकाल देंगे तो यहाँ पर बंगलादेश को अपनी गेंदबाजी के जो डिसीजन लेने होंगे वो काफी सोच समझ कर लेने होंगे और इंग्लैंड के खिलाफ है तो इंग्लैंड के खिलाफ है तो इंग्लैंड के वही आपके जैसन रोय और बटलर होंगे तीसरे नंबर आपके मलान आएंगे फिर आपको मोरगन दिखेंगे फिर आपको बेस्टो दिखेंगे फिर मोहिन अली फिर लेविंग स्टन दिखेंग उनको वो टार्गेट कर सकते हैं वही आकर बात करें कि बांगलादेश की क्या टीम हो सकती है इनकी टीम में आप लिटन दास को देखेंगे नाइम शेक देखेंगे उसके बाद आपको तीसरे नमबर पर शाकी बिलसन को भीजिए अगर आपको तीसरे नमबर पर भीजिए एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो भाई यह आपके लिए खतरा साभी तो सकता है क्योंकि मोहिनली आएंगे और यहां पर लेफ्ट आम मैट्स में ना उनका फाइदा उठा सकते हैं और मोहिनली को आप लगा सकते हैं कर दीए उसके बाद आपको दीखेंके कौन फिर नुरूल हसन दीखेंगे अच्छे विकेंगे तो अगर महिनली आपको नें इंगलान के खिलाफ अच्छे गेंद भाजी कर दी तो भाई बहुत लंबे टाम तर यह चीज wise रिमेंबर रकी जाएंगी इसके बाद आपके सैफुदीन और नसूम एहमद और मुस्ताफिज और रह्मान तो नसूम एहमद की जाएगा भई चांस दे सकते हैं शायद कि इसको आप तस्कीन एहमद को क्योंकि उनके पास थोड़ा सा experience है और काफी अची गिंदबाजी कर सकते हैं तो इंगलेश की बलेबाजी पहले आती है तो आप कम से भी कम 160-160 स्कोर लगाईए तभी आप इनको competition दे पाएंगे नहीं तो आप अगर 130-140 स्कोर करके भी इंगलेट से अगर competition करते हैं तो बहुत ही जल्दी गेम फिनिश करते हैं और इस ग्रूप में नंबर अनपर अभी इंगलेट ही चल रहा है तो भी देखते हैं इंगलेट का कैसे कारव खतम हो क्या बंगलादेश competition दे पाएगा नीचे कमेट बॉक्स में जुरू बताएं कि क्या बंगलादेश क्या अच्छी cricket खेलेगा या फिर आपको कुछ और expectation बंगलादेश है महमुद दल्ला की कप्तानी में आपको परिवर्तन दिखेंगे या फिर आप वही आप सेम concept के साथ जाएंगे वह आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आए होगी अच्छी लगे मिलते हैं नेक्स विडियो में क्लिकेट से जुरी अपडेट के साथ